हेलो ब्रिलियंट्स, अभी हम करने जा रहे हैं 8th Class के लिए chapter number 2 linear equations in one variable और एक्सरसाइज वन टू पॉइंट वन से पहले ये एग्जांपल है, एग्जांपल नंबर 4, और ये शायद से इसके बाद और कोई एग्जांपल नहीं है 2.1 का। तो अब हम इसे सोल्व करेंगे। तो ये तो है बिल्कुल ही आसान, और इसे करेंगे हम एक स्ट्रेटजी को फॉलो करते हुए ट्रांसपोजिंग की, फिर डिवाइडिंग या मल्टीप्लाइंग की। ठीक है, हमारे पास क्वेश्चन है fifteen by four minus seven x linear equation in one variable. Linear equation इसलिए क्योंकि इसकी डिग्री 1 है, कुछ भी नहीं है तो ये क्या है, 1 पावर है वेरिएबल, और सिर्फ एक वेरिएबल है, एक से ज़्यादा वेरिएबल नहीं है। ठीक, तो पहला काम हमारा होगा सेवन एक्स वाली टर्म को छोड़ करके जो कोई कांस्टेंट टर्म है उसको दूसरी तरफ लेकर के जाना। तो ये होगा transposing fifteen by four to the right hand side, equal के राइट हैंड साइड में लेके जाएंगे इसे, माइनस सेवन एक्स का माइनस सेवन एक्स रहा, और ये हुआ 9, ये प्लस का था तो निशान बदल जाएगा, माइनस का हो गया फिफ्टीन बाई फोर। अब इसके डेनोमिनेटर में 1 है, इसके डेनोमिनेटर 4 है, ऑपरेट नहीं कर सकते। ऑपरेशन करने के लिए हमें डेनोमिनेटर इक्वल करना होगा। 1 और 4 का एलसीएम है 4, तो हम इसको 4 से मल्टीप्लाई करते हैं, नीचे किया है तो ऊपर भी करेंगे, और हमें मिलता है thirty six by four minus fifteen by four. Denominator equal होने के बाद अब आप इसमें से इसको माइनस एडिशन सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ होगा सब्ट्रैक्शन क्योंकि ये प्लस का निशान है, ये माइनस का है। तो अब इसको करेंगे sixteen minus five, six minus five one, three minus one two, twenty one upon में फोर प्लस का है, राइट। और अब क्या करेंगे, हमें फ़िलहाल ये चीज़ मिली है। अब हमारा काम होगा इस माइनस सेवन को अलग करना। कैसे भला, हम डिवाइड करेंगे दोनों तरफ माइनस सेवन से, तभी ये कोफिशिएंट जो x का है माइनस सेवन हटेगा। Dividing minus seven on both sides या dividing both sides by minus seven, तो माइनस सेवन एक्स अपॉन में minus seven equal to twenty one upon में फोर, और हम डेनोमिनेटर को ही माइनस सेवन कर देंगे तो ये एक तरीके का डिवाइड ही हो गया माइनस सेवन से। डिवाइड करके माइनस फोर सेवन लिखेंगे, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, थोड़ा सा हमारा काम बढ़ जाएगा, क्यों करें ऐसा काम। तो चलिए माइनस से माइनस कट गया, सेवन से सेवन कट गया, एक्स मिला हमें, हम्म, और ट्वेंटी वन से ये सेवन कटने वाला है, सेवन से ट्वेंटी वन कर जाएगा, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, माइनस रह गया, थ्री रह गया, फोर रह गया, minus three by four, minus three by four, ये हमारा आंसर आया है। अब ये हो सकता है कि गलत हो, अब चेक करते हैं कि कहीं कोई गलती तो नहीं हो गई, हो गई तो फिर बाद में इसे ठीक कर लेंगे। चेकिंग के लिए हमें क्या करना होगा, हमें ये वैल्यू पुट करनी है लेफ़्ट हैंड साइड या उस तरफ जिस तरफ वेरिएबल है, वेरिएबल लेफ़्ट हैंड साइड में है इक्वल के, तो checking fifteen by four minus seven, जहाँ एक्स है वहाँ मैंने लिख दिया माइनस थ्री बाई फोर, ठीक, माइनस और ये माइनस ये हो गया प्लस फिफ्टीन बाई फोर और plus seven multiply three twenty one by four, one five six two one three thirty six by four, four one jar four nine jar nine. तो क्या आया हमें, हमें राइट हैंड साइड की वैल्यू आ गई ना, लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू पुट में पुट करी वैल्यू और राइट हैंड साइड की आ गई, तो इसका मतलब हमारा आंसर बिल्कुल ठीक है। तो ये जो है आंसर पक्का फाइनल ठीक है, ये चेकिंग थी, ठीक है। अब अपनी तरफ से मैं आपको सम देता हूँ, हो सकता है ये कॉम्प्लिकेटेड हो लेकिन आप इसे आसान कर देंगे। Five by seven plus eight x is equal to thirteen, ठीक है। अब आप इसे सॉल्व कर कीजिएगा, ये एक्स्ट्रा के अंदर है एक और second five by nine minus three x equal to seventeen. Complicated हो जाए तो कर दीजिएगा इसे, ठीक है। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सॉल्यूशन के साथ, नेक्स्ट एग्जाम्पल के साथ, उस एग्जाम्पल के सॉल्यूशन के साथ। बाय।